ओम सिरी गनेशाय नमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दूस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तेहरा मई सनिवार के रासी फलक के बारे में कि यह दिन सिंग रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर ने हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा सिंग रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेस का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेस कर आर्थिक इस्तिति को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभवना दिखाई दे रही है यदि आप नौकरी बदन तो उसमें भी आपको आज सपलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात आज आपको आपके मित्रों का शहिचenth प्राप्त होगा जो आपको शकारातमक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे च्छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आप के लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परणामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथी साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों द्वारा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और कोई नहीं रोक सकता दोस्तो बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती द्वारा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सहियम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना वाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबव व्यक्ति से सला लेने की आवशकता पढ़ सकती हैं जीहां दोस्तों कई बातों को लेकर आ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस् दनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों आपके प्रेम जीवन में आज बाहर आएगी आपको जरूत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता ह एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, सदबाब, रोमांस आदी का आज समावेस होगा खित्र में आज वातावरण आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कार्रें बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडेगार देंगे जैंदोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा दहनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जैंदोस्तो भार की कमपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना है साथि साथ विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जूला रहने वाला है कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नहीं योजनाय बनाएंगे जिनमें उनको अवस्च्य ही सफलत अप्राप्त होगी नोकरी कनने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है दोस्तों बात करते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आपके स्वास्त में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दोरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कुछ हद तक कम हो सकती है दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निर्वत्र होने के बाद भगवान शनिदेव जी को एक नीला फूल अरपित करें और साति सात भगवान शनिदेव के मंतर ओम शन शनेश्चराए नमाहा मंतर का बहुती सच्य मन से, बहुती स्रदभाव से 108 वार जाप अवश्य करें और साति सात अपनी मनों काम नए मांगें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र शेही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही है समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको सीग रही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कारें भगवान शनिदेव के आशिरवाद से बहुत आसानी से बनते चल जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का आशिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैश शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद